तो आयोडया में बन रहे भव्य राम मंदिर के लिए एकत्रित किये जाने वाले नगत चंदे का पैसा तीन गुना बढ़ गया है जीहां स्री राम जन भूमी तीर्थ छेत्रित ट्रस्ट के एक अधिकारी ने इस बात की जानकारी दी और उन्होंने ये कहा कि राम जन भूमी आरहे भक्त भारी मांतरा में कैश में डोनेशन दे रहे हैं और ट्रस्ट के कारेलाय भ्रपारी प्रकास गुपता ने बताया कि डोनेशन बॉक्स से निकलने वाले पैसों की गिंती और उन्हें जमा करने के लिए निक्ट किये गए बैंक अधिकारी उन्हें ट्रस्ट को इस बात की जानकारी दी है कि पैसों में पहले के मुकाबले तीन गुना बढ़ोतरी देखी गई है बता दे कि प्रकास गुपता ने बताया कि राम मंदिर के लिए दानपातर से एक बार में जो पैसे निकाले जाते हैं उन्हें गिनने में करीब 15 दिन का समय लग जाता है साथ ही उन्होंने बताया कि सिर्फ 15 दिन में ही दान की राशी एक करोर रुपे हो गई है और राम मंदिर के दानपात्र को हर दस दिन पर खोला जाता है और उन्होंने बताए कि भारती स्टेट बैंक ने राम मंदिर के दानपात्र में दिये जाने वाले पैसों की गिंती करने के लिए और फिर गिंतिक करके उसे बैंक में जमा करने के लिए दो कर्मचारियों को निउप किया है वही स्री राम जनभूमी ट्रस्ट के महा सच्छिव चंपत राय ने भी इस बारे में कहा कि राम मंदिर के लिए आने वाले चंदे के पैसों में तेदी से बढ़ोतरी हो रही है